R C I education online classes में आप सबका स्वागत। प्यारे विद्यार्थियों, हमने इससे पूर्व वीडियो में भारत के संविधान की विशेषताएं पढ़ी थी सात। अब आठवीं विशेषता है वयस्क मताधिकार। आठवीं विशेषता है वयस्क मताधिकार, वयस्क मताधिकार। इसी प्रकार नौवीं विशेषता है समाजवादी राज्य, समाजवादी राज्य। इसी प्रकार दसवीं विशेषता है आपातकालीन उपबंध, आपातकालीन उपबंध। इसी प्रकार ग्यारहवीं विशेषता है न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता या स्वतंत्र न्यायपालिका या स्वतंत्र न्यायपालिका। इसी प्रकार बारहवीं विशेषता है अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक व पिछड़े वर्गों, अल्पसंख्यक व पिछड़े वर्गों को सुरक्षा। इसी प्रकार तेरहवीं विशेषता है कठोर व लचीलेपन का, कठोर व लचीलेपन का मिश्रण, कठोर व लचीलेपन का मिश्रण। इसी प्रकार चौदहवीं विशेषता है न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन व संसदीय सर्वोच्चता का समन्वय, संसदीय सर्वोच्चता का समन्वय। पंद्रहवीं विशेषता है संघात्मक संघात्मक व एकात्मक, संघात्मक व एकात्मक, एकात्मकता का मिश्रण। और सोलहवीं विशेषता है इकहरी नागरिकता, इकहरी नागरिकता। देखिए दोस्तों, वयस्क मताधिकार भारत के संविधान की आठवीं विशेषता है। जब हमारा मूल संविधान बना था उस समय मतदाता की न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष थी, यानी कि मूल संविधान में इक्कीस वर्ष प्राप्त व्यक्ति वोट डाल सकते थे। उसके बाद में संविधान में संशोधन किया गया, यानी कि इकसठवें संविधान संशोधन, इकसठवें संविधान संशोधन, इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मतदाता की न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दी। यानी कि मूल संविधान में वोट देने की जो आयु थी वो इक्कीस वर्ष थी, जिसको इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी द्वारा हटा दिया गया। इकसठवें दे इस उम्र को इक्कीस से घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दिया। और आज अब भारत के संविधान की विशेषता है कि वयस्क मताधिकार को अपनाया गया है और यहाँ पर प्रत्येक अट्ठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर व्यक्ति वोट दे सकता है, जिसने अपना वोटिंग लिस्ट में नाम दर्ज करवा दिया है और जिसकी उम्र अट्ठारह वर्ष हो चुकी है वो मतदान कर सकता है। तो भारत के संविधान की एक विशेषता है कि यहाँ पर वयस्क मताधिकार को भी अपनाया गया है। नेक्स्ट विशेषता है समाजवादी राज्य। समाजवादी राज्य, समाजवादी जो शब्द है ये मूल संविधान में नहीं था, इसको बयालीसवें संविधान शब्दों बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। उस समय आपको मालूम हो तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, अखंडता और पंथ निरपेक्षता। तो समाजवादी राज्य का मतलब यह है कि बाजारोन्मुख अर्थव्यवस्था यानी कि समाजवादी राज्य की स्थापना करना इसका मूल उद्देश्य रहा है। ये भी भारतीय संविधान की एक विशेषता है जो समाजवादी पद्धति पर आधारित है। नेक्स्ट विशेषता है आपातकालीन उपबंध। भारत के संविधान की भी एक महत्वपूर्ण विशेषता मानी गई है कि इसमें आपातकालीन प्रावधानों का उल्लेख भी किया गया है। और आपातकालीन प्रावधानों से संबंधित अनुच्छेदों की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, और अनुच्छेद तीन सौ साठ, यानी कि भारत के संविधान में आपातकालीन उपबंधों की व्यवस्था भी की गई है और ये अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ के द्वारा की गई है। तीन सौ बावन का मतलब ये होता है कि जब युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति पैदा हो जाए तो देश में आपातकाल लगाया जा सकता है। यानी कि युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में आपातकाल लगता है और इस धारा तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार किया जा चुका है। भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ, भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ के तहत, और दूसरी बार इसका प्रयोग किया गया भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर, और तीसरी बार आंतरिक अशांति के आधार पर जो आपातकाल लगा था वो लगा था छब्बीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। यानी कि तीन बार इसका प्रयोग किया गया है। आपातकालीन उपबंधों के तहत अनुच्छेद तीन सौ बावन का अब तक तीन बार प्रयोग किया जा चुका है। पहली बार इसका प्रयोग भारत चीन युद्ध के समय उन्नीस सौ बासठ में किया गया था और इसको बढ़ाकर फिर उन्नीस सौ पैंसठ का युद्ध भी इसी में शामिल हो गया था। उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध तक यही आपातकाल लगा रहा था। उसके बाद है भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर, इस समय इसका प्रयोग किया गया। और तीसरा आपातकाल लगा था छब्बीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को, जो आंतरिक अशांति के आधार पर लगा था। इसी प्रकार अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग कब किया जाता है? जब किसी राज्य का शासन संविधान के नियमों के आधार पर नहीं चलता है। जब किसी राज्य का संविधान जब किसी राज्य का शासन संविधान के नियमों के आधार पर नहीं चलता है तो धारा तीन सौ छप्पन का प्रयोग किया जाता है और इसका प्रयोग आज सौ से भी ज़्यादा बार हो चुका है। यानी कि आज तक अगर बात करें तो सौ से भी ज़्यादा बार इसका प्रयोग किया गया अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का। जब जब राज्यों में संकट आया, जब जब संविधान का उल्लंघन किया गया, जब तक जब जब संविधान का अतिक्रमण किया गया, संविधान की सीमाओं को लांघा गया, तो इसका प्रयोग हुआ है। और rajasthan की बात करें तो rajasthan में भी इसका अब तक चार बार प्रयोग हो चुका है। ऐसे ही पंजाब में, मणिपुर में, विभिन्न राज्यों में इसके बहुत बार शासन संविधान इसका प्रयोग किया गया है। इसी प्रकार अनुच्छेद तीन सौ साठ की बात करें, जब देश वित्तीय संकट में हो तो उस स्थिति में अनुच्छेद तीन सौ साठ का प्रयोग किया जाता है। ऐसी स्थिति का सामना हमको नहीं करना पड़ा, आज तक अनुच्छेद तीन सौ साठ का प्रयोग नहीं किया गया है। अर्थात आपातकालीन उपबंधों में तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार, तीन सौ छप्पन का प्रयोग सौ से भी अधिक बार, सौ से भी अधिक बार और तीन सौ साठ का प्रयोग एक बार भी नहीं किया गया है।
राष्ट्रपति, आपको पता है आपातकाल के दौरान सारी शक्ति केंद्र के पास आ जाती है। नेक्स्ट विशेषता है इसकी न्यायपालिका की स्वतंत्रता या स्वतंत्र न्यायपालिका। भारत के संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी है कि यहाँ न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका को स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है। अर्थात सरकार के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। व्यवस्थापिका को आपको पता होगा काम क्या होता है, कानून बनाना। इसी प्रकार कार्यपालिका काम क्या होता है, बनाए गए कानूनों को लागू करना। और न्यायपालिका लागू किए गए जो कानून हैं उनकी देखभाल करने की जिम्मेदारी न्यायपालिका पर होती है। न्यायपालिका के पास एक ऐसा अधिकार है कि ये अगर कार्यपालिका भी अवैधानिक काम करती है या संविधान के प्रतिकूल जाती है या संविधान के विरुद्ध काम करती है तो उस स्थिति में न्यायपालिका उस कार्य को रोक सकती है। और ऐसी बातों को लेकर कई बार न्यायपालिका और सरकार के बीच टकराव भी हुआ है। तो न्यायपालिका एक ऐसा स्वतंत्र निकाय है जो न्याय प्रदान करने का कार्य करती है और भारत के संविधान में इसका समावेश किया गया है, यानी कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता को बरकरार रखा गया है। नेक्स्ट विशेषता है अल्पसंख्यक व पिछड़े वर्गों को सुरक्षा। भारत के संविधान की एक विशेषता थी, भारत के संविधान निर्माता दूरदर्शी थे, उनको मालूम था कि अल्पसंख्यक वर्गों को भी सुरक्षा दी जानी चाहिए क्योंकि समाज में उनकी भावनाएं दब के रह जाएंगी, इसलिए उनको भी संविधान में कुछ सुरक्षा दी गई है। लोकसभा विधानसभाओं के चुनाव में आरक्षण की व्यवस्था भी की गई है, यानी कि अल्पसंख्यक व पिछड़े वर्गों को पर्याप्त सुरक्षा दी गई है, उनको विभिन्न प्रकार से आरक्षण देकर उनको भी सुरक्षा दी गई है। नेक्स्ट विशेषता है कठोर व लचीलेपन का मिश्रण। भारत का संविधान न तो कठोर है और न लचीला है, बल्कि दोनों का मिश्रण है। कठोर संविधान उसे कहते हैं जिसमें संशोधन करना बहुत ही कठिन कार्य होता है। लचीला संविधान उसे कहा जाता है जिसको आसानी से बदला जा सके। तो भारत का संविधान न तो लचीला है और न कठोर है, बल्कि भारत का संविधान दोनों का मिश्रण है। और भारत के संविधान में संशोधन की तीन विधियां हैं, यानी कि तीन विधियों के द्वारा संशोधन हो सकता है। कुछ बातें ऐसी हैं जिनको बदलने के लिए मात्र संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा का साधारण बहुमत ही पर्याप्त होता है। ये प्रथम विधि है। जैसे राज्यों का पुनर्गठन इसके द्वारा हो सकता है, यानी कि राज्यों के पुनर्गठन के लिए संशोधन साधारण बहुमत से ही हो सकता है। इसी प्रकार दूसरा जो मेथड या तरीका है संशोधन का, वह तरीका है कि संसद का साधारण बहुमत तो चाहिए, साथ में उपस्थित व उपस्थित सदस्यों का दो तिहाई बहुमत भी प्राप्त होना चाहिए, यानी कि साधारण बहुमत के साथ विशेष बहुमत की भी ज़रूरत होती है। तीसरी जो विधि है वो सबसे कठिन विधि है, अर्थात इसमें संसद के साधारण बहुमत तथा विशेष बहुमत के साथ साथ आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों की स्वीकृति भी जरूरी होती है। जैसे राष्ट्रपति का निर्वाचन, केंद्र राज्य संबंध, इनमें अगर कोई बदलाव करना है तो तीसरी विधि को काम में लाया जाता है।
पहली विधि को छोड़कर दूसरी और तीसरी का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद तीन, संविधान संशोधन का संबंध अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ से है। संविधान में जो भी बदलाव किया जाता है, जो भी संशोधन किया जाता है, उसका संबंध अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ से माना जाता है माना जाता है। कई बार प्रश्न परीक्षा में प्रश्न आ जाता है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है, तो आपको लिखना होगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन से है, यानी कि भारत के संविधान में संशोधन करने का जो कार्य है वो इस अनुच्छेद के तहत किया जाता है। इस प्रकार भारत का संविधान कठोर व लचीलेपन का मिश्रण है। भारत का संविधान अमेरिका की तरह न तो कठोर है और ब्रिटेन की तरह न लचीला है, बल्कि दोनों का मिश्रण है। कुछ बातें आसानी से बदली जा सकती हैं, कुछ बातों को बदलने के लिए कठोर प्रक्रिया को अपनाना पड़ता है। भारतीय संविधान निर्माताओं ने संविधान को बड़े सोच समझ कर और अच्छे ढंग से बनाया है। नेक्स्ट विशेषता है न्यायिक पुनरावलोकन व संसदीय सर्वोच्चता का समन्वय। भारत के संविधान की अगली विशेषता है न्यायिक पुनरावलोकन व संसदीय सर्वोच्चता का समन्वय। न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब क्या होता है? देखिए, राज्य स्तर पर कानून बनाने का कार्य विधानमंडल करता है और केंद्र स्तर पर कानून बनाने का काम संसद करती है। तो यूँ कह सकते हैं अपन विधानमंडल या संसद के द्वारा बनाए गए कानून की जांच न्यायपालिका करती है। यदि वो कार्य संविधान के प्रतिकूल पाए गए तो उन कार्यों को रिजेक्ट करने का काम न्यायपालिका के पास है। तो रिजेक्ट करने की जो शक्ति है उसी को बोलते हैं न्यायपालिका। या यूँ भी कह सकते हैं कि संसद के द्वारा बनाए गए कानूनों की जांच पड़ताल करने का कार्य न्यायपालिका के पास है और न्यायपालिका यदि ये देखे कि संविधान के प्रतिकूल कार्य है तो उस कार्य को रोक सकती है और रोकने की शक्ति को ही न्यायिक पुनरावलोकन कहा जाता है। भारत के संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन न्यायिक पुनरावलोकन की भी व्यवस्था की गई है। साथ में संसद को सर्वोच्च बनाया गया है। संसद को क्या बनाया गया है? सर्वोच्च। लेकिन संसद भी संविधान का अतिक्रमण नहीं कर सकती है। यानी कि न्यायिक पुनरावलोकन और संसदीय सर्वोच्चता का समन्वय किया गया है। ये भी एक भारत के संविधान की विशेषता है। यहाँ संसद को सर्वोच्च बनाते हुए न्यायिक पुनरावलोकन के साथ उसको जोड़ा गया है। नेक्स्ट इसकी विशेषता है संघात्मक व एकात्मकता का मिश्रण। संघात्मक शासन उसे कहा जाता है जिसमें केंद्र व राज्यों में शक्तियों का बंटवारा किया गया है। भारत में के संविधान में शक्ति विभाजन सूची तीन सूचियों के आधार पर किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। महत्वपूर्ण विषय हैं जो केंद्र को दिए गए हैं। उसके बाद में कुछ विषय राज्य सूची में है और कुछ विषय समवर्ती सूची में रखे गए हैं। यानी कि संघात्मक शासन की एक विशेषता होती है कि शक्तियों का बंटवारा हो जाता है, जबकि एकात्मक जो शासन वह होता है जिसमें सरकार, केंद्र सरकार ही सर्वेसर्वा होती है। जैसे ब्रिटेन में एकात्मक सर, सरकार है, जबकि भारत में अमेरिका जैसे भारत और अमेरिका में संघात्मक शासन व्यवस्था है, वहीं ब्रिटेन में एकात्मकता की सरकार है। यानी कि एकात्मकता का मतलब ये होता है कि केंद्र सरकार की ही चलती हो या फिर केंद्र सरकार का ही बोलबाला रहता हो, केंद्र सरकार के ही कानून मान्य होते हों, उसे बोलते हैं एकात्मकता। जैसे ब्रिटेन में ऐसा होता है।
तो संघात्मक व एकात्मकता का मिश्रण, यानी कि भारत का संविधान संघात्मक होने के साथ साथ एकात्मक भी है, यानी कि इसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो केंद्र की ओर झुक जाती हैं। जैसे मैं कहूँ आपातकालीन उपबंधों का जब प्रयोग होता है तो संपूर्ण शक्ति राज्यों की केंद्र के पास आ जाती है। इसी प्रकार भारत के शासन में संघात्मक शासन के हिसाब से नागरिकता दोहरी होनी चाहिए, लेकिन भारत में नागरिकता इकहरी है। इसी प्रकार एक एकात्मक शासन में सारी शक्ति केंद्र के पास होनी चाहिए, लेकिन लेकिन भारत में यहाँ कुछ शक्तियाँ केंद्र के पास भी हैं, कुछ राज्य के पास भी हैं। कहने का मतलब मेरा ये था कि संघात्मक व एकात्मकता का जो मिश्रण है, यानी कि भारत के संविधान में संघात्मक शासन की विशेषताएं भी हैं, साथ में एकात्मक शासन की विशेषताएं भी हैं। कुछ बातों में एकात्मकता का भाव है तो कुछ बातों में संघात्मकता का, इसलिए भारत के संविधान को संघात्मक व एकात्मकता का मिश्रण कहा जाता है। नेक्स्ट विशेषता है इकहरी नागरिकता। इकहरी नागरिकता का मतलब है राज्य की भी और केंद्र की भी एक ही नागरिकता, यानी कि संघात्मक शासन में नागरिकता का प्रावधान ये होता है कि दोहरी नागरिकता होती है, उस राज्य में जिसमें वो रह रहा है उसकी भी और केंद्र की भी नागरिकता प्राप्त होनी चाहिए। लेकिन भारत का संविधान इसके विपरीत इकहरी नागरिकता का प्रावधान करता है, अर्थात राज्यों की और केंद्र की यानी कि एक ही नागरिकता दी गई है। इसी प्रकार भारत के संविधान की विशेषताएं पढ़ी हमने। इसके बाद हम।